आप एक दिन सुबह उठे, उठते ही आपको अजीब अजीब सी अवाजे सुनाई दे रही हैं और वो अवाजे सिर्फ आप सुन पा रहे हो यार, कठपा कह रहा है कि वो मुझे मारने आने आने वाला है और आपको कुछ लोग दिखाई दे रहे हैं विक्की और उसके दोस्त, मेरा मजाब उड़ाने आ रहे हैं ऐसे किसी भी इंसान को, अगर आप भी देखोगे तो उसको पागल ही बोलोगी लेकिन आपको पता है, यही सब आपका माइन 2400 घंटे साथो दिन हर पल करता है opinions, decisions, ऐसा होगा तो कैसा होगा यह ना हुआ तो क्या होगा, सही, गलत, अच्छा, बुरा, कोई ना कोई भसड दिमाग में चलती रहती है बिजनस में competition के thoughts चलते है, रिष्टों में communication के thoughts चलते है career में elevation के और अकेले हैं तो imagination में हमारा मैं बहुत बार बिना रुके चलता रहता है जिसको हम compulsive thinking कहते हैं और यही हमारी stress का, हमारी परिशानी का, हमारी उदासी का कारण बनती है बोलू या ना बोलू, बोलूँगा तो मजाब उड़ेगा कैसे हसेंगे सब, पिछली बार भी कुछ गलत निकल गया था मूँसे पेटा result आने वाला है, अगर marks कम आये तो और अगर fail हो गया तो, family का reaction, career में क्या होगा I'm not worth it पर कई बार कुछ ऐसी चीज़े भी होती है जो हम नहीं सोचना चारे हम किसी thought से भागना चारे कि ना, मैं ऐसे नहीं सोचोंगा लेकिन, जैसे किसी पानी की बाल्टी में किसी बलून को कितना भी दबालो वो उपर आएगा वही चीज हमारे साथ होती है अच्छा एक बात बताओ, जो भी आपकी plate में डाल दिया जाएगा क्या आप वो खालोगे दूद में निम्बू घोल के दे दिया जाए कोक में चीज मिला के दे दिया जाए आपकी plate में कचरा भर के दे दिया जाए अरे कुछ भी खालोगे ना, तो पेट खराब हो जाएगा अंदर भ्यानत गडबड हो जाएगी और यही चीज हम बचपन से करते आए जो भी thoughts हमें दे दिये गए उनको हम अपनी life का part मानते गए हमारे parents, हमारे relatives, हमारे friends, siblings school, environment जो भी हमें परोस्ता गया, अच्छा या बुरा हम लेते गए और वही से बना हमारा डर, हमारा confidence हमारे religious political views हमारी खुशी, हमारे गम के कारण और इनी में से कुछ thoughts हमारे अंदर भ्यानक गडबड करते हैं जिसकी वज़ए से हम जल्दी उदास हो जाते हैं छोटी छोटी बातों पर पर परेशान हो जाते हैं अब क्यूकि आपको आवाजें सुनाई दे रही हैं वो आपकी आवाज है लेकिन सच ही है कि वो आपकी आवाज नहीं है वो आपके माइन में डाले गए हजारों thoughts का result है इन में से बहुत सी बातों का आपकी इस moment से कोई relation नहीं हैं बहुत सी बातें आपकी past की negativity से program'd है उनका आपके आज से कोई लेना देना नहीं है आपका mind आपके past के experiences के base पे आपको future का गलत scene दिखाता है आपके past के base पे आपका present का नुकसान करता है अब आप doctor के पास पहुंच के doctor आपको check करने लगया उसने stethoscope की जगा headphone लगा लिए आपको ये सही नहीं लगेगा क्योंकि headphones इस चीज के लिए नहीं बने इसी तरह से आपका mind दुखी होने के लिए नहीं बना आपका mind खुश रहने के लिए बना आपकी जिन्दगी जीने के लिए है आप अभी 30 seconds के लिए इस video को pause करके ये सोचो कि आप क्या सोच रहे हो अपने thoughts को observe करने की कोशिश करो ये चीज आज आप कई बार करके देखो अपने mind में चल रहे है शोर को सुनने की कोशिश करो जब आप observe करोगे ना आपको नजर आएगा कि कैसे आपके thoughts बहते जाते हैं इस एक ball की तरह वो bounce कर रहे है कई बारना आपको train of thoughts नजर आएगी उसके pattern को देखो आपको न अपने thoughts के साथ बहना नहीं है आपको emotional नहीं होना वो thought है आप नहीं हो आपको उसके साथ जुणना नहीं है debate नहीं करना है तरक वितरक नहीं करना बस observe करना है अपने thoughts को सिर्फ observe करना है शुरू में कुछ seconds ही कर पाओगे फिर भैजाओगे धीरे-धीरे बढ़ता जाएगा फिर कुछ minutes कर पाओगे और बढ़ाते जाओगे जैसे ही question की आवाज आपको एक sound लगती है कैसे अपने बारे में सोच बनाईए यह कहां से आई है कई deep rooted beliefs जो आपका नुकसान कर रहे है खुद पे जो आपने शक करना शुरू कर दिया जो आपने कई चीजों में डरना शुरू कर दिया आप समझोगे कि बहुत सी चीजे past से निकलिये बहुत सी चीजे बच्पन से निकलिये यार मैं बच्चा था it's okay अब मैं बड़ा हूँ वो भी बच्चा थे जो बोल रहे थे क्यों दिल पे लगा के बैठा हूँ वो मेरा past था वो मेरा आज नहीं है आप अपने बारे में कई नए beliefs create कर पाओगे आप अपने बारे में अपनी सोच बदल पाओगे हर चीज सोच से शुरू होती है सोच ही बनाती है और सोच ही डुबाती है अगर अपनी सोच को समझ लिया तो समझ लो अपनी जिंदगी को समझ लिया जब अपनी सोच को समझ जाओगे तो आप जिन्दगी की कई नए एंगल्स को explore कर पाओगे आप अपने mind के energy waste नहीं करोगे ज्यादा focus कर पाओगे, mind को sharp कर पाओगे decisions बेटर ले पाओगे problems आने पे आप रुकोगे नी problems को face कर पाओगे, ज्यादा खुश रह पाओगे जिन्दगी को खुल के जी पाओगे और कटपपा आपको मारेगा नी कहां है कटपपा?